नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ लहसुन कच्ची कैरी प्याज का अचार। अब देखिए नाम इसका भले ही बड़ा हो, पर ये जो अचार है ना, ये इतना ही खाने में बढ़िया लगता है। अब देख सकते हैं आप कि हर घर में अचार की बरनी तो पड़ी होती है, पर आप ये वाला अचार घर पे बनाइए, इतना मज़ेदार लगता है ना। उसके लिए आपको चाहिए कच्ची कैरी, सीज़न में आ गई है, लेके आइए। तो मैंने यहाँ पर एक कच्ची कैरी को छील कर काट लिया है, लहसुन ले लिया है, हरी मिर्ची ले लिया और प्याज ले ली है। आगे बताती हूँ कि मैंने कितने कितने लिए हैं। गैस को ऑन करके मैंने देखिए एक कढ़ाई रख दिया और उसमें हम डालेंगे सरसों का तेल, क्योंकि अचार में सरसों का तेल ही डलता है, यानी कि मस्टर्ड ऑयल। ये मैंने आधा कप जितना डाला है। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच जीरा, इसी के साथ एक चौथाई चम्मच सौंफ, चुटकी भर हम इसके अंदर हींग डाल देंगे और इसे हम हल्का सा भूनेंगे। मतलब समझ लीजिए सिर्फ एक से आधी सेकंड के लिए ही भूनना है, उससे ज़्यादा ना भूने, नहीं तो ये सारी चीज़ें जल सकती है। अब इसके अंदर आपको डाल देनी है लहसुन। तो ये तकरीबन ना बारह से पंद्रह कलियाँ हैं लहसुन की, मैंने छील कर डाल दी है और इसे हमें भूनना है एक मिनट के लिए। उसके बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हरी मिर्ची। तो यहाँ पर तकरीबन मैंने चार से पाँच हरी मिर्ची को बीच से काट लिया है। तो ये भी डालकर इसे हमें एक मिनट तक भूनना है। उसके बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ प्याज। तो यहाँ पर मैंने दो प्याज लिए थे जिसे मैंने छिलका निकाल कर लंबा काट लिया था, तो ये भी डालेंगे और इसे भी हम लगभग एक मिनट के लिए भूनेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले ली थी एक कच्ची कैरी जिसका छिलका निकाल कर मैंने टुकड़ों में काट लिया है। तो बस ये कच्ची कैरी डाल दे, अच्छे से इसे भी लगातार चलाते हुए आपको भूनना है। ये अचार सच बता रही हूँ, खाने में आपको इतना मज़ा आ जाएगा, इतना मज़ा आ जाएगा, आप कभी सोच भी नहीं सकते कि ये इतना बढ़िया लगता है अचार। देखिए दो मिनट तक भूनने के बाद नमक डाल दीजिए आधी छोटी चम्मच या स्वाद के अनुसार, आधी छोटी चम्मच इसके अंदर हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं जितने आपको अचार में पसंद है। लगातार चलाते जाएं और इसे आपको तकरीबन पका लेना है दो से तीन मिनट के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तेल भी बढ़िया से सेपरेट हो रहा है। ये हमारा लहसुन कच्ची कैरी प्याज का अचार बनकर तैयार है। इसे आप रोटी, पराठे, दाल चावल के साथ लीजिए, चटपटा मज़ेदार ये अचार है। और ये जो अचार है इसे आप पंद्रह से बीस दिन तक फ्रिज में रख कर खा सकते हैं। तो अभी तो ये गर्म है, जैसे ये ठंडा हो जाए ना तो कोई साफ़ कंटेनर में एकदम अच्छा वो गीला नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, भर कर रख दीजिए और खाइए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.